तो एझे आपके मेरी वीजियो से बात करने वाले हैं बढ़े के फ्लाइट मेकमादर्नों के अच्छिस कियीकि आपको असान से रसार वर्स मेंश को समझा सभ़ू कि यह बहुत टाफ riches बार्द का फ्लाइट मेकानीजम तो इस विडियोय को में स्टार्ड करते हैं बिर्ट फ्लाइट इस डिफाइद एजड़ा मौल्ड ऑफ स्लाइज यूज बाई बाईट स वाईट त radius वाईट फ्लाइट रहा था करके वक्त इसके कौन यसानेम हम यूप लोग कैसे लोकोमोश करते हैं लोको मोशन करते हैं जोनी करते हैं तो इसी तरीके से वह सुथ होते हैं बड में क्या Kaori क्रुम खुला हैं इसके बाहं मुसक्राइब हुआ जाने रहे पैश कि अपर प्यूस की graffiti लाइट वेट समूढ फैदर्स मांणा हो न्यूंहीं जो बर्स होती है अपने फेदर्स को फ्लाइब करकी आगे क्यों बढ़ती हैं मोशन करती हैं आगे क्यों तो उनके पीछे के तरफ एक फोर्स लगता है जिसको हम ड्राइग बोलते हैं बीक होती है तो बीक क्या है कि तीट क्या ही एक पर पोर्स जोजश यू नहीं होती है तो बीक क्या है कि दूकर ताकि बीक का पा कि पिल्ठाण को पी геро पर मसल टैजमें निहीं इसको इस टन्नम बोलते हैं इससे जो मसल सोती हैं इस लिए पूर्स बोन्स अर बेसिकली होलो विद एयर सैक्स एंद थीन क्रोउस पीसे पीसे चुन में बोने स्ट्रॉंगर एंके जो बोंस होती है वह अंके बीच में क्रोस पीसस इन लगी होते हैं जिससे बहुत स्ट्रॉंग मुंस बंती हैं यहां पर आप देख रहे हैं और यह बॉन के देखिए यह जो इस तरीकहे से लगा हुआ पाद दिख रहा है यह cross pieces है ठीक है यह cross pieces बोन के पीछ में लगी होती है ताकि बोन strong है जब बोन हालो है लेकिन उसके नहीं cross करके से pieces लगी हो लेते हैं इस तरीक से cross करके यह fill पूरा नहीं रहता है a streamline body this helps deduce the force of drag इनकी body कैसी थी streamline होती है मतलब कि इस तरीके की इनका body का shape होता है जो कि drag को कम करता है wings this enables the force of lead wings होती है इसके जरीए से जो बर्स होती है वो lift करती है मतलब कि fly करती है जिनकों को lift का force मिलता है fly करने का force मिलता है इसके बद हम जानेंगे flight mechanism करेंगे अभी हमने इसके physical features के बारे में जाना बढ़ के क्या जाना physical feature के बारे में है इसके अब हम flight mechanism के अब हम जानेंगे बट के flight mechanism के बारे में इससे पहले हमने physical feature जाना कि बट में कैसा physical feature होता है कैसे अड़ार एड़ाइशन इसमें होता है वह आमने जाना कि बाद होता है यहां पर देख सकते हैं यह बढ़न है यहां त्रस्ट है यह के बीश में पैलेंस और थ्रस्ट औरो ड्रैक के बीश में बैलेंस होता है यहाँ इस यहाँ पर सब्सक्राइब नब THIS मतलब दो की तरह की लखती है यूश्कमट पर अपॉसला बोलते हैं और ऑनिचे की तरह गराइविटी लखती है इसको उको दर्ैक बाइबशन की वह जिससे जो नीचे की तरफ ग्राविटी लगती है उसको हम ग्राविटी बोलते हैं जो नीचे की तरफ फोर्स लगता है उसको हम क्या कहता है ग्राविटी बोलते हैं जो उपर की तरफ फोर्स रहता है उसको हम लिफ्ट बोलते हैं जिसके जरीय से बर्ट फ्लाइ करती है तो and lift is generated by the flow of air over the wings मतलब lift क्या है lift कब generate होगा जब wings के उपर air flow करेगी जब birds अपने wings को flap करेंगी और उनके उपर air जब flow करेगी air गुजरेगी उसी से lift regenerate होता है उसी से birds क्या होती है उठती है असमान में और fly करती है birds wings are not flat but are concave below and convex above the air that passes over the top of the wings has more distance to the travel and thus it speed up that air passing under the wings तो जब birds की जब wings होती है वो उपर की तरीब से flat नहीं होती but are concave below and convex above कैसी होती है उपर की तरीब से ये concave होगी और नीचे की तरफ से ये क्या होगी convex होगी convex above and concave नीचे तो ये concave होगी नीचे से उपर की तरफ से convex होगी तो convex होने एक वज़े से उपर की तरफ से तो उपर का जो area होता है wings का वो क्या होता है ज़ादा होता है तो जब पर इसकी उपर से गुजरती है sorry जब wings air जब wings की उपर से गुजरती है तो उपर के शर्वेस होता है जिस वज़े से यहां पे एलिया ज़ादा होता है इस वज़ेसे जो air होती है उसको ज़एड़ डिस्टेंट ट्राविल करना पर था उसकी स्पीर्ट ज़ादा होती है और नीचे के तरब जो होता है तो तो ऊपर की तो मुकाबली नीचे जो डिस्टेंस होती ए कम होती है इसकी वजह जो होती है नचे जो अशुनित होती चाहँ तो कम डिस्टस ट्रावल करना पड़ता है और नीचे की तौनितम जनना वाकule क läuft कम होती है युजर की यह जी जो स्टीक जो या चाहँ आचाण दो कम होती है the air that passes over the top of the wings have more distance to travel and thus speed up than oh then air passing under the waves वही बता रहे है कि उपर का सर्फिस होता है convex होने वज़े से उसका जो जगह होती है area होती है जाद होती है इस वज़ेस उपर जब air जब गुजरती है तो उसको distance travel करना पड़ता उसको speed ज़्यादा होती है नीचे distance कम travel करना पड़ता है एर को सीज नीचे speed कम होती है decreasing air pressure on the surface of the wing and creating lift तो उपर का सर्फिस होता है जैसे यहां पर मैंने शो किया है उपर को सर्फिस होता है वहां का जो सर्फिस होता है वहां का ज्यादा area cover करना पड़ता है ज्यादा area travel करना पड़ता है ज्यादा area travel करना पड़ता है ज्यादा area travel करना पड़ता है ज्यादा travel करने वज़े से उसका area कम होता है इसको ज्यादा distance travel करना नहीं पड़ता है और को नीचे की speed उपर स्पीड के मुकाबले एर की कम होती है तो स्पीड उपर जाद होती है नीचे स्पीड कम होती है उपर स्पीड जाद होने को वज़े से व्लासिटी जाद होने को वज़े से उपर के तरफ प्रेशर कम होता है और नीचे के तरफ जो होता है प्रेशर नीचे के प्रेशर क्या हो जो सर्फिस होता है वेंक्स का वह विलाउसिटी ज्यादा होगी इसलिए प्रेशर डिक्रीज होता कम होता है नीचे के सर्फिस में व्लाउसिटी क्या होती है कम होती है नीचे के सर्फिस पे प्रेशर ज्यादा होता है इसी वज़े से यहां पर जो बढ़ होती है वह लिफ्ट प्रोड्यूस कर सकती है क्योंकि उनकी विंग्स लाज होते हैं ज्यादा फोर्स जेनरेट कर पाते हैं ज्यादा स्पीड से वह उड़ पाते हैं स्मालर विंग बर्ड नीड टो फ्लाइब फास्टर तू मेंटेन दा सेम लिफ्ट आज वीद लाज़ विंग्स होती है ज्यादा वह इनर्जी से वह फ्लाइब करती हैं ज्यादा इनर्जी फ्लाइब करती है तो उनकी उपर से जो एयर गुजरती है वह ज्यादा स्पीड से है और जिस वजह से वह अच्छ ते और तेजी से वह प्लाई कर पाती है लेकिन हैं लिकिन जो पार मुणेग करा पया पती हैं कि तक था बहुत होरा हुआए लड़ सकें उसे विछाए पर वो कि उप्र एस नहीं होट जिसे अनौन के तर्क तर्क शूचाएं the gravity will bring the object on downwards जिसे कि air current strong नहीं है अगर तो जो drag है and the gravity है वो object को नीचे लियाएगा तब मतलब कि object उपर सही से flying नहीं कर पाएगा it means that in order to remain suspended air there must be enough force to negate a drag force मतलब कि अगर air current जादा नहीं है air current जादा strong नहीं है तो situation में जो drag है gravity है वो object को नीचे लियाएगा मतलब बर्ड को नीचे लियाएगा अगर bird fly करना चाहता है air में तो उसको क्या करना पड़ेगा उसको अपने उसको जादा force की जरुवत होगी ताकि वो drag force को कम सके मतलब इसको अपने wings को और तेजी से flap करना पड़ेगा ताकि वो drag force को कम कर सके and that must be proportional to the weight of the individual और जो force है वो individual के weight के बराबर होना चाहिए तो अगर drag और gravity ये जादा हो गया अगर air करने इस ट्रॉंग नहीं है तो drag और जो gravity है वो object को नीचे लियाएगा इसका मतलब ये है अगर object को बर्ड को air में रहना है तो उसको drag force को negate करना पड़ेगा कम करना पड़ेगा और ताकि वो air में suspend रह सके और ये जो force है वो weight के बराबर होना चाहिए ये इंडिजुल के डाउन श्ट्रोग मोशट अडो flight powers come from the하 डाउन श्ट्रोग add the wings moves मुज्द है फरवर्ड तो बहु सारी के फ्लाइट के अनेर्जी होती है फ्लाइट पावर उती है रॉन श्ट्रोग से आती है बतलब वह अपने विंग्स को नीचे के तरह ऐसे करके फ्लाइब करके आगे तरह मूव करते हैं अपस्ट्रोग दूरी तब स्ट्रोग विंग्स आर पार्शिली फोल्डेट तु डिजूस ट्रैग बट मुस्ली टीज़ रिकवरी स्ट्रोग डिटर डिविंग्स वादर निस्ट डाउन इस्टोग तो कभी कब फी आप स्ट्रोग में जाते हैं उपर के तरह फी डाउन स्ट्रोग में आ जाते हैं नीचे के तरह आ जाते हैं तो डाउन स्ट्रोग से आप स्ट्रोग में जाते हैं ताकि वापस ड्राइबर स्ट्रोग में आ सके और यह ड्राइब को अपने रिट्यूस करने के लिए आते है और यह dawn stroke में इसलिए रहते हैं ताकि वो उनको energy मिल सके energy के नीचे जाने energy power के लिए फ्लाइट पावर डान इस्टोक में आते हैं few of stroke में जाते हैं ताकि drag कम कर सके वो और इसके साथ साथ दुबारा dawn stroke में जा सके इसलिए भी roll of tail the tail of a bird serves a variety of balancing is sharing and breaking function तो यह tail होती है breaking में balancing में sharing में function करती है इता हो enhanced lift that wings produce during low speed flight low speed flight पे भी यह wings को यह lift को enhance कर देती है during horizontal flight spreading the tail feather increase lift जब यह birds horizontal flight करती है उस time पर यह tail की feathers होते हैं जो बड़ की पीछे की तरफ जो feathers पाई रहते हैं उसको tail की feathers करेंगे उस time यह increase कर देते हैं lift को मतब और horizontal flight के time पर इंपने tail की feather की spread कर देते हैं इस तरीके से उड़ बहते हैं तो उसको opposite effect परता है Tilting to tail sideways turned the bird अपने ये ये tail होती है उसको थोब सा जुका देते हैं ताकि bird turn कर सके अपने tail को क्या करते हैं वो जुका देते हैं ताकि वो bird turn कर सके घूम सके वे नब बर्ड लैंज इस tail deflects down serving as an airbrick जब बर्ड नीचे के तरव आती है फ्लाइट करने बाद जब टेक आफ वो करते हैं जब बर्ड वो नीचे की तरफ आती है तो उस टाइम पर यह क्या करते हैं इनकी जो टेल होती है वो नीचे की तरफ जोग जाती है और यह एक तरीके से ब्रेकर का काम करती है तो बर्ड जब लैंडिंग करते हैं नीचे की तर किसी यह काम करता है उस टाइम पर तो यह मेरी वीडियो थी बट के फ्लाइट मेकनीजम पर आप आप वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद ना है तो चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो के लाइस शेयर और कमेंट करना ना भूलें थैंक यू थैंक्स वाचिंग मैं टी बट्थियो